Hello friends and welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और फ्रेंड्स आज मैं लेके आई हूं गोभी आलू की रेसिपी, जिसे हम बनाने वाले हैं बिल्कुल Dhaba style में। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, और अगर इस तरह से स्टेप बाय स्टेप आप फॉलो करेंगे तो आपकी गोभी आलू भी बहुत ही ज़्यादा मसालेदार और टेस्टी बनेगी। इसमें हम थोड़ा सा ग्रेवी रखने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स गेट स्टार्टेड। तो इसके लिए मैंने लिए हैं फोर मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं स्लाइस में कटे हुए, और साथ में एक मीडियम साइज़ का मैंने कॉलीफ्लावर लिया है, यानी गोभी को फ्लोरेट्स काट लिए हैं छोटे छोटे, ज़्यादा बड़ा भी नहीं ज़्यादा छोटा भी नहीं काटना है आपको। अब हम इससे बिल्कुल हॉट ऑयल में फ्राई कर लेने वाले हैं। तो ऑलरेडी मैंने ऑयल पैन में डाला हुआ है और इसे अच्छे से दोनों को फ्राई करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने आलू को फ्राई कर लिया है और हाई फ्लेम में इसे एटलीस्ट 90 परसेंट कुक होने तक हम पका लेंगे। तो आप देख सकते हो ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है और इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। इसी तरह से अब हम सेकंड जो स्टेप करेंगे वो कॉलीफ्लावर का है, यानी गोभी को भी इसी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। बिल्कुल हॉट ऑयल में सेकना है, हॉट टू मीडियम ऑयल में आपको सेकना है इस तरह से, क्योंकि इसका जो स्टेम होता है थोड़ा सा कड़क होता है तो इसे पकने में थोड़ा सा वक्त लगता है। तो इस तरह से आपने देखा कि अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है हमारा गोभी। इसे भी मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो ये दोनों फ्राइड वेजिटेबल्स को अलग रख देते हैं। अब मैंने एक पैन लिया है, इसमें मैं डालूंगी दो टेबलस्पून के बराबर ऑयल और इसे हम गर्म होने देते हैं। अब मैं इसमें डालूंगी वन टीस्पून के बराबर क्यूमिन सीड यानी जीरा ऐड करना है। अब मैं इसमें डालूंगी दो मीडियम साइज़ के ओनियन लिए हैं जिसे अच्छे से बारीक चॉप कर लिया है। तो इस तरह से बारीक प्याज को आपको अच्छे से भून लेना है, ये भी हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाना चाहिए। अब मैं इसमें डालूंगी क्रश किया हुआ जिंजर और गार्लिक यानी कुटा हुआ जो अदरक और लहसुन होता है उसे ऐड करेंगे। इसे भी अराउंड वन मिनट्स के लिए हम पका लेंगे। तो ये अच्छे से कुक हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी एक बोल के बराबर टमाटर और इसे भी अच्छे से सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है और इसे हम कुक करेंगे फ्यू मिनट्स के लिए। तो ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी कुछ मसाले। तो मिर्ची आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने लिया है वन टेबल स्पून के बराबर धनिया powder, one four tablespoon turmeric लिया यानी हल्दी, हाफ टेबल स्पून मैंने रेड चिली पाउडर लिया है, टू टीस्पून के बराबर गरम मसाला लिया है। साथ में इसमें हम ऐड करेंगे क्रश किया हुआ मेथी ऐड करेंगे, इससे और भी अच्छा टेस्ट आता है। कोई भी सब्जी में अगर आप डालेंगे तो क्रश करके ही डालना है तो अच्छा सा फ्लेवर आता है। अब मैं इसमें डालूंगी वन एंड हाफ बोल के बराबर पानी मिक्स करना है ताकि मसाले हमारे अच्छे से कुक हो जाए। और जब तक ये ऑयल सेपरेट कर देगा, इसके बाद हम ऐड करने वाले हैं इसमें गोभी और आलू जो हमने फ्राई कर लिए थे। और इसमें हम डालने वाले हैं नमक, स्वाद अनुसार ऐड करना है। आप जितना अपने हिसाब से नमक ऐड करते हो उस हिसाब से कर लीजिएगा। मैंने इसमें वन टीस्पून के बराबर नमक ऐड किया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, कोट कर लेना है मसाले को गोभी आलू के साथ। अब मैं इसमें डालूंगी मटर लिया है तो ये मेरे पास फ्रोज़न मटर था, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, अगर आपके पास फ्रेश है तो डालिए, नहीं डालना है तो स्किप भी कर सकते हैं। मैंने फ्रोज़न मटर लिया है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दोबारा से। अब मैं इसमें डालूँगी स्लिट किए हुए ग्रीन चिलीज़, यानी हरी मिर्च को बीच से काट लेना है और इस तरह से ऐड करना है। पाँच से छः लिया है मैंने, इससे और भी अच्छा सा फ्रेशनेस आता है, जो चिली का फ्लेवर है बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अब मैं इसमें डालूँगी तीन बोल के बराबर पानी, तो मैंने छोटे साइज़ का जो बोल होता है उसे लिया है। तो ये परफेक्ट क्वांटिटी है वाटर का, क्योंकि अभी ये सोक करेगा जो सब्जी है ये थोड़ा सा थिकन होगा। इसमें हम थोड़ा सा सेमी लिक्विड गोभी आलू बनाने वाले हैं और इसे थोड़ा सा मिक्स करके अब मैं ढक कर रख दूंगी। 15 minute slow to medium flame पर हम कुक करेंगे ताकि मसाले अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और साथ में जो ग्रेवी है वो भी थिक हो जाए। अब ये आप देख सकते हो आफ्टर 15 मिनट्स ये बनकर तैयार है। इसमें कोरिएंडर लीव्स ऐड करना है, मिक्स कीजिए और फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है। सर्व कीजिए गर्मा गर्म विद पूरी पराठा, रोटी या दाल राइस के साथ भी ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा जाता है। तो ये हमारा जो गर्मा गर्म गोभी आलू रेसिपी बनकर तैयार है। आज की रेसिपी अगर आपको थोड़ी भी पसंद आए तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह से कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata and bye bye and enjoy my recipe.